सोना आल टाइम हाई से आठ हजार रुपे से अधिक सस्ता होने का असर बजारों में दिखा है केट ने कहा है कि आभूशन उद्योग महामारी की वजा से आई मंदी से उबरा है केट ने एक बयान में कहा है कि धनतेरस पर देश भर में लगभग 75,000 करोड रुपे की बिक्री हुई करीब करीब 15 टन सोने के आभूशनों की बिक्री हुई है केट ने बताया है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में 1000 करोड रुपे, माराष्ट में करीब 1500 करोड रुपे, वही उत्तर प्रदेश में करीब 600 करोड रुपे की अनुमानित बिक्री शामिल है तो वहीं दप्चिन भारत में लगभग 2000 करोड रुपे होने की बिक्री होने का अनुमान लगाया गया है बताते कि दिपावली से पहले बजारों में धंतेरस की सकारातमक शुरुवात हुई और कोई चमक वापस पाते वे सोने की आभूश्णों और सिक्कों की बिक्री कोवीर्ट के पहले के स्टड पर पहुंचने की ओर है मामारी की घटती चिंताओ और माग में तेजी के साथ उपभोक्ताओ की बीड सोने की खरीदारी के लिए दुकानों का रुख कर रही है दुकानों में और ओनलाइन विक्री तेज होने के साथ सोने की कीमतों के अगस्त के करीब सकतावन हजार रुपे प्रती 10 ग्राम के रिकॉर्ड स्तर की तुड़ना में अपेक्षक रित नरम होने के साथ मंगलवार को खरीदारी में व्रिदी हुई विशेश रूप से हलके वाले सोने के उत्पादों की विक्री में तेजी आई हिंदू माननेता के अनुसार धन्तेरस को कीमती धातों से लेकर बरतनों तक की खरीदारी के लिए सबसे शुब दिन माना जाता है सोने की कीमत मंगलवार को राश्ट्वी राजधानी में 46,000 से लेकर 47,000 रुपे प्रती 10 गराम के दैरे में थी जो इस साल अगस्त में 57,000 रुपे से अधिक के रिकॉर्ड स्थर पर पहुंच गई थी हाला की सोने की दर अभी वी धंतेरस 2020 के भाव 49,240 रुपे प्रती 10 गराम की तुलना में 17.5 फीजदी अधिक है मई अकिल भारती रतन एवं आभूशन स्थानी परिशद के चेर्मेन ने का है की हम उमीद करते हैं कि विक्री की मातरा बरावर होगी क्योंकि दरे 2019 से बढ़ी है मूले के संदर्ब में हम 2019 के स्तर से 20 परतीशत की व्रिदी की उमीद करते है अभूशनों की दुकानों में उपवोक्ताओं की बढ़ी वी बीड देखी गई जिससे ऑफलाइन खरीदार की फिर से बढ़ने का पता चलता है एक साल पहले की तुलोना में दुकान जाकर खरीदारी करने वाले उपवोक्ताओं की संख्या में 40 फीजदी की व्रिदी हुई है आम तोर पर धन 13 के दिन 20 से 30 टन सोना बेचा जाता है और इस साल शेतर की कंपनियों के अनुसार मातरा थोड़ी अधिक होने की उमीद है महीं World Gold Council, WGC के शेतरी मुख्य कारे पालक अधिकारी के अनुसार दभी मांग कीमतों में नर्मी और अच्छे मौनसून के साथ ही लॉगडाउन संबंदी प्रती बंदों में राहत से मांग में जोरदर उचाल की उमीद है उन्होंने कहा है कि हम उमीद करते हैं कि ये तिमाही हाली के वर्षु में सबसे बहतनी तिमाही होगी यूड़ पोर्ट, मारके ताम्स टीव